ज़मीन पर बैठकर तू क्या आसमान देखता है, पंखों को खोल, ज़माना सिर्फ उड़ान देखता है। Hello and welcome to the YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस ख़ास वीडियो सेशन में हम कुछ इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू सेशंस के जो सीक्वेंस हम स्टार्ट करें उसकी पहली कड़ी को पेश करने वाले हैं। आप सभी जानते हैं कि 18 सितंबर 2022 से Competition Community एक free mains mega test series आयोजित करने वाला है और आप सबको हमने प्रॉमिस किया था कि इस टेस्ट सीरीज़ से पहले आपको मेंस की स्ट्रेटजी से संबंधित कुछ गाइडेंस वीडियो प्रोवाइड किए जाएंगे। फैकल्टीज़ के जो गाइडेंस वीडियो हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, लेकिन उससे पहले हमने आपसे वादा किया था कि कुछ सिलेक्टेड स्टूडेंट्स जो अपने इंपॉर्टेंट कुछ पदों पर आसीन हैं उनसे भी हम एक इंटरैक्टिव सेशन रखेंगे और वो भी अपनी स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर करेंगे। तो बस इसी कड़ी में आज हमारे साथ इस ख़ास मुलाकात में मौजूद हैं 2020 CGPSC में सफलता के झंडे गाड़ने वाली excise sub inspector Medha Mishra ma'am. Welcome ma'am.
नमस्ते मैम।
तो मेधा, सबसे पहले तो आप CGPSC की जो आपकी जर्नी है वहाँ तक की जो आपकी क्रैक करने की पूरी स्टोरी है उसे हम सबके साथ शेयर करें।
जी मैम, अ, पहले तो मैम आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Competition Community को मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहूँगी कि उन्होंने आज मुझे यहाँ पे बुलाया और मेरे कुछ एक्सपीरियंसेस आप सबके सामने अ, साझा करने का मौका दिया, जिससे श-, शायद कुछ एस्पिरेंट्स को, अ, सहायता मिलेगी अपने CGPSC की जर्नी में, ताकि वो जल्दी से जल्दी इस, अ, जर्नी को क्रैक कर सकें और अपने, अ, मनपसंद पोस्ट पर आ सकें। अ, मैम, CGPSC, अ, मेरे लिए एक, अ, चैलेंजिंग एक्सपीरियंस रहा है, अ, क्योंकि मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हूँ। अ, मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की हुई है, अ, शंकरा भिलाई से। उसके बाद जैसे सारे स्टूडेंट्स का होता है, मैंने भी टेक्निकल की ही तैयारी स्टार्ट की थी, बट, अ, समहाउ आपको कहते हैं एक वो कॉलिंग नहीं आती है आप जो कर रहे होते हैं उसमें।
हम्म।
तो मुझे एक शुरू से ही, अ, अ, सिविल सर्विसेज की तरफ जाने का काफ़ी मन था, but, uh, due to some circumstances मैं, अ, आगे उसको परस्यू नहीं कर पाई। बट आफ्टर इंजीनियरिंग फिर अ, जी मैम, मैं इन, अ, यूपीएससी करना चाह रही थी, बट फिर, अ, मैं वही कोचिंग और वहाँ रहना और दिल्ली और ये सारी चीज़ें थोड़ी एक्सपेंसिव और कॉस्टली हो जाती हैं, और हमारे टाइम पे कुछ ऑनलाइन अवेलेबल नहीं था मटेरियल उस टाइम, तो, अ, मुझे सही प्रॉपर गाइडेंस भी नहीं मिल पाई।
तो आप यूपीएससी करना चाह रही थी पहले? अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म,
तो फिर मैंने स्टेट सर्विसेज के लिए तैयारी स्टार्ट की। अ, ये मेरा तीसरा अटैम्प्ट था CGPSC 2020 का। इसके पहले मैंने 2018-19 दिया हुआ है।
हम्म,
2018 में, अ, मेरा प्रीलिम्स फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकल गया था, और, अ, ये फर्स्ट अटेम्प्ट वाला जो था ये मेरा 5 मार्क्स से, अ, मेरे इंटरव्यू कॉल, अ, जो था मेरा रह गया था।
हम्म। ओके।
इसके बाद फिर Yes ma'am, sure ma'am.
वी ना, failure is a stepping stone to success. तो या you
उसके बाद फिर मैंने टेस्ट सीरीज़ वगैरह ज्वाइन की और uh, फिर मैंने प्रिपरेशन फिर से स्टार्ट की साल भर की। फिर 2019 में मुझे वन सेवेंटी फोर रैंक मिला, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पोस्ट नहीं मिल पाई।
hmm
फिर 2020 में मेरा रैंक 91 रहा और मुझे एक्साइज सब इंस्पेक्टर की पोस्ट मिली ma'am.
that's a great journey. I hope आप लोग ये सारी चीज़ें सुन रहे हैं। देखिए, आप जब प्रिपरेशन करते रहते हैं तो you need some words which will keep you motivated. आपको मोटिवेटेड रहने के लिए, इंस्पायर्ड रहने के लिए, कंसिस्टेंसी में बरकरार रखने के लिए कुछ ऐसे मोटिवेशनल लोग या बातें सुनना, समझना आपको ज़रूरी है, तब जाकर के आपकी जो तैयारियां हैं उनको और ज़्यादा धार मिलती है। कई बार हम अपनी तैयारियों के दौरान वो स्पार्क खो देते हैं और उस स्पार्क को दोबारा गेन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप ऐसे लोगों की सफलता की कहानियाँ सुनें जिन्होंने अपनी इन्हीं सभी जो कमियाँ हैं उनको पार पाकर उस सफलता को हासिल किया, अपनी कंसिस्टेंसी मेंटेन कर कर उस सफलता को हासिल किया। तो I am sure कि आप इन सभी शब्दों को सुन करके काफ़ी इंस्पायर हुए होंगे। तो मेधा, इस पूरे जर्नी के दौरान आपको कई दिक्कतों का भी सामना करना पड़ा होगा, कुछ प्रॉब्लम्स फेस की होंगी। आपकी स्टडी में आपको कैसी दिक्कतें फेस करनी पड़ी और उससे आपने डील कैसे किया?
जी मैम। मैम क्योंकि मैं इंजीनियरिंग से मैंने स्विच किया था सिविल सर्विसेज में और यहाँ उस टाइम इंग्लिश मीडियम में कोई कोचिंग अवेलेबल नहीं था, तो मुझे सबसे पहले तो मीडियम बैरियर काफ़ी लगा उस टाइम पे, क्योंकि बुक्स भी अवेलेबल नहीं थी इंग्लिश में और मुझे पूरी तैयारी जो अपनी थी वो हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करके करनी पड़ी और मैंने कोई कोचिंग नहीं ली थी, तो मेरा पूरा सेल्फ स्टडी था।
हम्म। हम्म। ओके। ओके। हम्म।
शायद इसलिए कह सकती हूँ कि मुझे थोड़ा टाइम भी ज़्यादा लगा, क्योंकि आपको अगर वो प्रॉपर गाइडेंस मिल जाता है तो आप कर लेते हैं।
हम्म। टाइम लगा, ओके। हम्म।
तो वो ऐसे थोड़े चैलेंजेस रहे, शुरू में रिसोर्सेज पता नहीं थे तो भटकते रहे कि ये रिसोर्सेज से पढ़ लें या उस रिसोर्सेज से पढ़ लें।
हम्म।
उसके बाद फिर मुझे मेरे एक मेंटर मेंटोर मिले, संदीप दुबे सर, तो उन्होंने मुझे गाइड किया कि कौन सी बुक से पढ़ना चाहिए।
ओके।
तो मैंने इंडिया जीएस से फिर अपने खुद से पढ़ना शुरू किया, जो स्टैंडर्ड बुक्स होते हैं इंडिया जीएस के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर वही मैम ट्रांसलेशन वाला पार्ट बहुत चैलेंजिंग था।
हम्म। हम्म।
अब तो बुक्स काफ़ी अवेलेबल हैं मार्केट में, इंग्लिश मीडियम की कोचिंग्स भी आ गई हैं काफ़ी, तो अब बच्चों को काफ़ी इजी पड़ गया है कि उन्हें एटलीस्ट नोट्स ट्रांसलेट करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा आधा तो नोट्स ट्रांसलेशन में लगा और फिर खुद को मोटिवेटेड रखना हर फेलियर के बाद फिर से आपको स्टार्ट रीस्टार्ट करना, क्योंकि ये पूरी एक डेढ़ साल की जर्नी है, आपको इसमें पूरा पेशेंस बना के रखना पड़ता है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो वो मैम इसमें CGPSC में एक ही मेरा चैलेंजिंग रहा काफ़ी।
हम्म, पेशेंस बनाकर रखना कंसिस्टेंसी मेंटेन रखना और इन्होंने कहा खुद को मोटिवेटेड रखना क्योंकि एक डेढ़ साल की जर्नी है। देखिए, आप में से जितने लोग इस इंटरव्यू को देख रहे हैं, आप में से कई लोग होंगे जो पहली बार इस फील्ड में कदम रख रहे हैं, कई लोग होंगे जो एक दो अटेम्प्ट्स दे चुके हैं, कुछ सफल हुए, कुछ कुछ दूर तक गए और कुछ आगे नहीं बढ़ पाए। लेकिन जैसे कि उन्होंने कहा patience is the key to success, patience बहुत ज़रूरी है। लेकिन भी पेशेंस रखने के लिए भी इंसान कुछ ना कुछ तो ऐसा करता है कि एक डेढ़ साल तक के, जैसे कि मैंने कहा ना, वो स्पार्क जो है वो ना जाए, एक डेढ़ साल तक कि वो पैशन डाउन ना हो। तो आप अपने पैशन को बनाए रखने के लिए, मोटिवेशन को बनाए रखने के लिए क्या करती थी?
जी मैम, इस पूरी जर्नी के दौरान ऐसा होता है कि आपका मोटिवेशन बहुत बार लो होता है। हम स्टार्ट करते हैं पढ़ना, दो दिन या तीन दिन हमारी कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है, उसके बाद फिर हम लो हो जाते हैं, या तो फिर रिजल्ट अगर नहीं आ रहा है थ्रू टेस्ट और सम अदर मीडियम आप देखते हैं आसपास, तो हम डीमोटिवेटेड हो जाते हैं कि हम ये सही जा रहे हैं या नहीं जा रहे।
हम्म। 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 हम्म।
बट मुझे लगता है कि अगर किसी फील्ड को लेके आपका इंटरेस्ट है और अगर वो आपका एक जुनून है कि मुझे उस पोजीशन पे पहुंचना है, तो वो आपको वो ड्रीम जो है ना, वो आपको कभी भी लो नहीं फील करने देगा या उस रास्ते को छोड़ने नहीं देगा, क्योंकि वो आपका दिल ही नहीं कहेगा कि मैं उस फील्ड को छोड़ दूँ। तो आप जितनी बार गिरेंगे उतनी बार डबल एफर्ट, डबल एनर्जी से उठेंगे फिर से शुरुआत करने के लिए। तो मेरा वो मोटिवेशन रहता था कि आ, मैंने अपने वॉलपेपर पे अपने इंस्पिरेशन की फ़ोटो लगा के रखी हुई थी और मैं आ, मैम मेरी इंस्पिरेशन है IPS Ankita Sharma ma'am.
कौन है आपके इंस्पिरेशन? Okay, great.
तो आ, उनका मैंने वॉलपेपर अपने फ़ोन में लगा के रखा था और आ, ऐसे ही लोगों को मैं फॉलो करती थी, आईएएस, आईपीएस और जो अपने स्टेट सर्विसेज में पोस्ट पर हैं, तो उनको मैंने सोशल मीडिया पे फॉलो कर रखा था ताकि मुझे उनकी स्टोरीज़ वगैरह दिखती रहें, तो मैं मोटिवेटेड रहूँ कि मुझे यहाँ तक पहुँचना है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं वो एक ड्राइविंग फोर्स आपके अंदर होनी चाहिए कि मुझे ये चीज़ करनी है, जस्ट बिकॉज इसलिए नहीं कि कोई आपको कह रहा है, इसलिए कि आप वहाँ तक पहुँचना चाहते हैं।
हम्म। बिल्कुल सही।
और फिर इसमें बहुत बार डीमोटिवेशन होता है, तो फिर मैं तो यही उसमें सजेशन देती हूँ कि आप थोड़े देर ब्रेक ले सकते हैं फॉर जस्ट फॉर अपने प्रिपरेशन जर्नी में फॉर वन डे और two days if you like कि अगर थोड़ा मुझे रुकना है यहाँ पे तो आप रुक जाइए और वापस से एक एनर्जी अपनी गेन कर लीजिए।
हम्म।
आप जो करना चाहें वो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप सॉन्ग सुन सकते हैं, आप कुछ और वीडियोस, मोटिवेशनल वीडियोस देख सकते हैं, या अपने किसी सीनियर से, अपने पेरेंट्स से और जो भी आपके क्लोज रिलेटिव्स फ्रेंड्स हैं जिनसे आपको बात करना अच्छा लगता है, आप उनसे बात करिए।
हम्म।
थोड़ा सा एक एक दिन का ब्रेक लीजिए, लेकिन हाँ वो ब्रेक इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपको फिर बिल्कुल, और फिर आपको एकदम ये मान के चलना है कि ये एक दिन मैंने अपने लिए लिया है, इसके बाद यहाँ से मुझे फिर से रीस्टार्ट करना है।
कि आपका रिदम टूट जाए। हम्म। बिल्कुल सही।
तो मैं ये फॉलो करती थी कि मैं थोड़ा सा ब्रेक लेके और ख़ुद को समय देती थी, फिर मैं रीस्टार्ट करती थी।
वेरी गुड। तो आपने देखा होगा, वन थिंग आपने जो इससे एक्सट्रैक्ट किया होगा, you have to be brutally honest with yourself. खुद के साथ ईमानदारी आपको बरतनी है, तभी आप अपना लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। आप दूसरों को कितना भी बताएं कि मैं दस घंटे पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ, या मैं पूरे रात भर जग के पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ, उससे फ़ायदा नहीं। आप जानते हैं आपकी कैपेसिटी, आप बेहतर जानते हैं। तो आप जानते हैं कि अगर मैं दो घंटे अपने फैमिली और फ्रेंड्स से मिल के भी आ जाऊँ तो भी मैं कवर कर लूँगा, और आप जानते हैं कि मैं अगर पूरी रात भी बैठ कर पढ़ूँ तो नहीं कर पाऊँगा। तो इसलिए आप खुद जानते हैं आपकी कैपेसिटी, अपने साथ ईमानदारी बरतिए, ईमानदारी से अपने लक्ष्य की तरफ अग्रसर रहिए, तभी जाके वो मिलेगा। वरना एक होता है ना कि हम कहते हैं well begun is half done, लेकिन ऐसा नहीं है, well begun is only half done. वो पूरा गोल अचीव करने के लिए आपको आखिर तक का रास्ता तय करना पड़ता है। एक रास्ते तक तो चलिए, उस रास्ते पर पहुंच के आगे का रास्ता खुद ब खुद दिखने लगेगा आपको। फाइन, तो ठीक है, बहुत अच्छा लगा ये सारी चीज़ें जानकर आपसे। अब हम ना पूरी तरह से जो स्टूडेंट्स हैं उनका जो मन में डाउट्स रहते हैं पूरे एग्जाम को लेकर के, ये पूरे इंटरव्यू सेशन को हम उस तरफ जा, ले जाते हैं। जो अभी प्रिपेयरिंग स्टूडेंट्स हैं उनके दिमाग में प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू के लेकर कई डाउट्स हैं कि मैम प्रीलिम्स को कैसे प्रिपेयर करें, मेंस को कैसे करें, इंटरव्यू। तो मैं चाहती हूँ एक एक करके आप तीनों के बारे में आपकी प्रीलिम्स की पर्सनल स्ट्रेटेजी, मेंस की और इंटरव्यू की स्ट्रेटेजी बताएं।
जी मैम। मैम प्रीलिम्स मेरी आ, कह सकते हैं कि मेहनत या फिर किस्मत अच्छी रही उस टाइम पे कि तीन साल मैंने लगातार प्रीलिम्स निकाला है, two thousand eighteen, nineteen, twenty.
हम्म हम्म
Prelims में मैं कभी भी नहीं रुकी और मेरी कभी बाउंड्री मार्क्स नहीं आए थे, मतलब आ, मैं काफ़ी कट ऑफ से काफ़ी सेफ जोन में रही हूँ।
ओके, सेफ जोन में थे। हाँ।
तो प्रीलिम्स मेरा एक थोड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट रहा है शुरू से।
हम्म हम्म
मैं प्रीलिम्स के लिए बस यही बोलना चाहूँगी कि सोर्सेस तो सारे फॉलो होते ही हैं।
हम्म
अगर कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में जा रहे हैं तो आपको गाइडेंस मिलता है, या आप ऑनलाइन भी कुछ कोर्सेज परचेज करते हैं तो आपको स्टैंडर्ड बुक्स क्या पढ़नी है ये आपको पता होता है।
हम्म हम्म।
बट प्रीलिम्स की मेन स्ट्रैटेजी जो होती है वो ऑब्जेक्टिव अप्रोच पे है। आपको ऑब्जेक्टिव अप्रोच में अपनी जो पढ़ाई है उसको आपको फाइनली समराइज़ करना आना चाहिए।
आप एग्जाम के कितने महीने पहले से ऑब्जेक्टिव्स करती थी मैम?
मैम मेरे अकॉर्डिंग वैसे तो सबकी स्ट्रैटेजी अलग हो सकती है, बट मेरे अकॉर्डिंग अभी जिस लेवल का कंपटीशन है हमें at least two to three months before, three months before at least हमें स्टार्ट करना चाहिए प्रिपरेशन, because competition का लेवल अभी काफ़ी हाई है।
hmm.
तो एक दो क्वेश्चन भी अगर हमारे चूक रहे हैं तो you are out of the race then.
बिल्कुल, कई स्टूडेंट्स जो हैं ख़ास तौर पे इस बार का जो प्रीलिम्स हुआ, ये एक तरह का बाउंसर था, जो कन्वेंशनल स्टडी कर भी रहे थे काफ़ी वक्त से, कई एग्जाम्स निकाले भी हैं, उनके लिए भी ये बिल्कुल एक नया चैलेंज था।
फिर हम्म यस मैम।
तो अब जो नए स्टूडेंट्स इवन जो ऑलरेडी पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स, उनके सामने एक बड़ा चैलेंज आ गया कि अब how to deal it further. इस बार के हिसाब से आपने जो भी पेपर देखा, आप क्या सजेस्ट करेंगे स्टूडेंट्स को कि अगली प्रीलिम्स की स्ट्रेटेजी क्या हो नए पेपर के हिसाब से, नए पैटर्न के हिसाब
हम्म हम्म। जैसे मैंने अभी मैम प्रीलिम्स का देखा तो वो थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल पेपर था, मेरे ही लिए नहीं सबके लिए काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल था।
हम्म हम्म
बट जिनकी तैयारी अच्छी है या जिन्होंने बहुत सालों से तैयारी की है, कुछ लोग तो चूके हैं जो बहुत सालों तैयारी वाले भी हैं, लेकिन जिनका एकदम सटीक रहा है वो लोगों ने लगाया है, मतलब निकाला है ये प्रीलिम्स। तो मैं इसमें ये कहना चाहूँगी कि अभी जो मैंने क्वेश्चन का पैटर्न देखा, अब वो थोड़ा सा डीप में उस चीज़ को डील करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे पोर्शन से क्वेश्चन आ रहे हैं जिनसे कभी नहीं आए थे।
बिल्कुल।
तो वो पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर आपको एक बार थोड़ा स्टडी करनी पड़ेगी कि कौन-कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जिससे अब पूछा जा रहा है और आपको उस पर थोड़ा फोकस होने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
आपने तैयारी पूरी कर रखी है, पूरे सब्जेक्ट्स कवर कर रखे हैं, बट आप अगर उसको थोड़ा सा रिफाइंड स्टडी नहीं करेंगे to the point, up to the point, then फिर उसके बाद मैम अटेम्प्ट भी आता है कि आप वहाँ क्वेश्चन पेपर को देखकर क्या जज कर रहे हैं।
हम्म।
अगर क्वेश्चन पेपर टफ है तो आपको वहाँ बैठ के उस समय इंस्टेंट डिसीजन लेना पड़ेगा कि आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अगर आपने ज़्यादा कर दिया तो नेगेटिव ज़्यादा हो जाएगा। तो अब ये वो वाला पेपर नहीं रहा कि आप एक बस तुक्का मार के आ जाएं या फिर ऐसा कुछ नहीं कर सकते।
तुक्का मार के, हाँ। हम्म।
आपको एक इंटेलिजेंट गेसिंग भी अगर आप कर रहे हैं तो आपको एक इंटेलिजेंट गेसिंग करनी होगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो दो घंटे आपके बहुत मैटर करते हैं वहाँ पे कि आप उस टाइम पे आपका कौन सा गेसिंग लग रहा है। तो ये आपको ऑब्जेक्टिव करके ही आएगा।
हम्म।
तो आप ऑब्जेक्टिव जितना ज़्यादा करेंगे तो उससे ये फ़ायदा है कि आप क्लोज टू करेक्ट आंसर रहेंगे।
बिल्कुल।
एटलीस्ट आपको वो जो हम फिफ्टी फिफ्टी वाले पोजीशन में रहते हैं जिन क्वेश्चंस को लेके, तो चांसेस आर वेरी हाई कि आप राइट वाले को टिक करें अगर आपने ऑब्जेक्टिव अप्रोच किया हुआ है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव के थ्रू भी आप बहुत सारी चीज़ें स्टडी करते हैं जो आपको बुक्स में नहीं मिलती।
हम्म। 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 हम्म।
तो वही है कि जो फैक्ट्स ऑब्जेक्टिव अप्रोच के थ्रू आपको मिले हैं, आप उसको अपने स्टडी के साथ मर्ज करके और प्रीवियस ईयर्स के पेपर स्टडी करके आप फिर अपनी प्रिपरेशन को एक और एक न्यू डायरेक्शन दे सकते हैं।
बिल्कुल। तो मतलब आपने देखा जैसे कि उन्होंने स्टार्टिंग में कहा कि चीज़ें नई नहीं थी, वही सिलेबस में अलग तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे जो यूजुअली पूछे नहीं जाते। तो कई लोगों को ये लगता है कि बिल्कुल out of the syllabus questions आए थे, ऐसा बिल्कुल नहीं था। देखो, एक जनरलाइज सिलेबस दे दिया जाता है मेंस में, प्रीलिम्स में आपके, लेकिन वो जनरलाइज सिलेबस में अगर कह रहा है general studies of geography, general studies of history, इसका मतलब इट इज़ वेरी जनरल और जनरल स्टडीज़ की कोई बाउंड्री नहीं होती। तो आप ये नहीं बोल सकते कि यही एक सिलेबस है। आज तक क्या आता है इस पे हमको फोकस नहीं करना है, अभी क्या आ रहा है उस पर हमको फोकस करना है। लेकिन इसके लिए और एक बात कहूँ कि जो आज तक आता है उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते।
हम्म।
आप एक्स वाई जेड पढ़ने के चक्कर में ए बी सी डी इग्नोर नहीं कर सकते। तो अब आपको एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी अपनानी होगी जिसमें कन्वेंशनल स्टडी को भी अपने आप को पूरा तैयार करना होगा और जो एक्स वाई जेड नई चीज़ें आई हैं उनको भी करना होगा। और जैसे कि उन्होंने कहा एक्स वाई जेड जो नई चीज़ें हैं वो एक्चुअली एकदम नई नहीं है, वो सिलेबस में ऑलरेडी थी, बस इस बार पूछ दिया, अक्सर वो पूछता नहीं है। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखें। प्रीलिम्स के अलावा हम मेंस का तो एक डिटेल डिस्कशन करेंगे। मैं अब इंटरव्यू की स्ट्रेटेजी एक बार जानना चाहती हूँ, फिर हम मेंस पर डिस्कस करेंगे। इंटरव्यू की आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी?
आ, जी मैम, इंटरव्यू जैसे अभी रिजल्ट्स आए हुए हैं, CGPSC 2021 के। तो इंटरव्यू अभी जस्ट अराउंड है, ट्वेंटी सितंबर से स्टार्ट है। तो इंटरव्यू के लिए मैम मेरी यही स्ट्रेटेजी रही कि be as genuine as possible as you are. आप जैसे रियल हैं, आप अपनी पर्सनालिटी को वहाँ वैसे प्रेजेंट करिए और अपने पॉइंट्स आप अच्छे से रखिए। आपका जो कोर कॉन्सेप्ट्स है सारे सब्जेक्ट्स में वो आपका अच्छा होना चाहिए।
हम्म।
वैसे भी आप ये पूरी जर्नी तय करके आए हैं, सालों की आपकी मेहनत रही है, तो मुझे नहीं लगता कि कोर कॉन्सेप्ट्स में आपको कुछ दिक्कत होगी।
हम्म।
अगर आपसे बेसिक्स पॉलिटी हिस्ट्री के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो कि पूछते हैं इंटरव्यू पैनल में, मैंने दो बार इंटरव्यू फेस किया है, तो उसके लिए आप कंफर्टेबल रहेंगे।
हम्म। हम्म।
जस्ट आपको कुछ जो वर्क करना है आपके पर्सनल डिटेल्स पे, आपके बायोडेटा पे वर्क करना पड़ेगा, पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे, आप क्या उसमें अपनी हॉबीज़ डाल रहे हैं, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं आपके।
हॉबीज़ भी मतलब मैंने सुना है कि फेक नहीं रहना चाहिए। आप बोलते हो कि I want I like to paint और आपको बोल दिया गया पेंट करके बताओ, I like to sketch, sketch करके बताओ, आई लाइक टू सिंग, अब पता चला आवाज़ ही नहीं है, तो जेन्युइन रहना चाहिए इस चीज़ से।
हाँ एग्जैक्टली। हम्म। हम्म। जेन्युइन रहना है, हाँ, जितना रियल हो सकता है अपने आप को वैसा प्रेजेंट करना है।
हाँ बताइए। हम्म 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 ओके।
आप वो हॉबीज़ डालिए या वो अभिरुचियाँ डालिए, उसमें एक अभिरुचि का कॉलम होता है, विशेष जानकारी या अभिरुचि ऐसा लिखा होता है, तो आप उसमें अगर अभिरुचि नहीं भी डालना चाहें तो you can write विशेष जानकारी वाला पोर्शन।
हम्म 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 हम्म
तो उसमें आप अपना ऐसी कुछ अचीवमेंट्स बता सकते हैं जो आपने स्कूल में, कॉलेजेस में आपने अचीव किया है, तो आप उसमें वो कुछ डाल सकते हैं, लेकिन आपको उसके बारे में बोलने के लिए कंफर्टेबल होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
आपको पता होना चाहिए कि आपने जो लिखा है वो आपने रियल में किया भी है, तो वो फिर वहाँ पे उस तरीके से जेन्युइनली आएगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
अ, बस और बी कॉन्फिडेंट, वहाँ पे काफ़ी कॉन्फिडेंट रहना है। जो पैनल होता है काफ़ी नॉर्मल तरीके के कन्वर्सेशंस होते हैं, सिंपल बातचीत होती है, वो आपके बारे में जानना चाहते हैं, या आपका एक पर्सनालिटी टेस्ट है, आपका नॉलेज टेस्ट नहीं है, ये इम्पोर्टेंट है।
हम्म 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 बिल्कुल।
तो क्योंकि आप अपने आप को प्रूव करके आ चुके हैं, तो आपको सर्टेन कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स में अपने पोस्ट प्रेफरेंसेस को लेके आपने क्या पोस्ट पहले भरा है और आप Deputy Collector क्यों बनना चाहते हैं, आप इस फील्ड में क्यों आए हैं, इन सब के आंसर्स रेडी होने चाहिए।
हम्म हम्म
और ये आपको कोई आर्टिफिशियल सिखा नहीं सकता।
हम्म बिल्कुल सही।
वो ऐसा है कि आपकी सोच क्यों थी सिविल सर्विसेज में आने की, वो ही वहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगी और आपको वही बोलना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, जैसे कि इन्होंने कहा it is a personality test not a knowledge और अ विजडम टेस्ट। ठीक है, पर्सनालिटी टेस्ट है, तो बी कॉन्फिडेंट, डू नॉट अपने चीज़ों को फेक ना करें, आप जेन्युइन रहें and that is the key to success for interviews. चलिए अब हम अपने सेशन को मेंस की तरफ मोल्ड करते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं वो मेन टेस्ट सीरीज़ देने वाले हैं। आप आई होप आप लोग में से ज़्यादातर इस टेस्ट सीरीज़ को देने वाले हैं। इस मौके को गवाइएगा मत, क्योंकि आपकी सभी आंसर शीट्स का फ्री इवेल्युएशन किया जाएगा। जो भी बारीकियां हैं मेंस आंसर राइटिंग से संबंधित वो सब आपको बताई जाएंगी और आगे का इंटरव्यू में उसी पर फोकस करते हैं। तो आप पहले खुद से बताएं मैम कि मेंस की क्या स्ट्रेटेजी आपने अपनाई थी।
जी मैम, मैम जैसे कि मैंने बताया 2018 वाला जो मेरा मेंस था तो वो मेरा फाइव मार्क्स से रह गया था इंटरव्यू के लिए।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि मुझे राइटिंग प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम पढ़े तो बहुत होते हैं बट उसको ऑन पेपर कैसे लिखना है, एक आंसर फ्रेम करना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके लिए प्रैक्टिस बहुत मस्ट है।
हम्म। हम्म।
हम सोचते हैं कि हम लास्ट में जाके वो कर लेंगे और हम हमने तो शुरू से अपने कॉलेज डेज़ में अच्छा लिखा है, बट स्टिल मुझे फिर भी लगता है कि हमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है बिकॉज़ ये सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम है, आप वहाँ जाके इंस्टेंट आंसर्स नहीं लिख सकते।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो एक जो प्रैक्टिस होती है, मैंने 2018 के रिज़ल्ट के बाद से ही मैंने टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर ली थी, जो पूरा साल भर का था।
अच्छा। हम्म।
तो मैंने Competition Community की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन की थी क्योंकि मैंने कोचिंग कहीं नहीं करी थी, तो मुझे लगा इवेल्युएशन करना ज़रूरी है जो भी हम पढ़ रहे हैं उसका।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने Competition Community की टेस्ट सीरीज़ जो है वो अगस्त से लेकर पूरी अक्टूबर नवंबर तक फॉलो की थी, अक्टूबर तक आई गेस, तब जब तक चलती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने ये वाली फुल टाइम वाली जो मेंस की टेस्ट सीरीज़ थी वो मैंने ज्वाइन की, तो मुझे ये पता चला कि मुझे क्या लिखना है और साथ साथ मेरा मेंस का सिलेबस भी होता गया।
हम्म। अच्छा।
जैसे मैं टेस्ट देती थी तो मैं सिलेबस प्रिपेयर करके जाती थी उस पूरे हफ्ते, तो मेरा वो थोड़ा थोड़ा करके पोर्शन प्रिपेयर होता गया और जो लिखने का एक जो था स्पीड होती है और जो राइटिंग स्किल होती है उसमें नीचे आपको कमेंट्स भी दिए जाते हैं कि आप इस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं या इस आंसर में ये डालना चाहिए था, तो आपको मार्क्स के अकॉर्डिंग पता चलता है कि आप इसमें और क्या इम्प्रूव कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो uh, मेरी लाइफ पे टेस्ट सीरीज़ का काफ़ी इम्पोर्टेंस रहा मेंस के लिए।
ओके।
तो मेंस के लिए बस मैं इतना बोलना चाहूँगी कि आप जितना ज़्यादा हो सके आंसर्स लिखिए, क्योंकि आप पढ़ चुके हैं वो, तो मेरे हिसाब से लिख लिख के पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हम्म। हम्म।
आपको फैक्ट्स भी याद रहेंगे और एक आंसर में आपको क्या लिखना है वो इंसाइट भी आएगा कि आपको आंसर में क्या क्या पॉइंट्स डालने हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। तो जैसे कि इन्होंने कहा एक कंपल्शन आ जाता है दिमाग में, पहली बात तो टेस्ट होते हैं तो हमारे लिए एक कंपल्शन आ जाता है कि इतना पोर्शन कवर करना ही है, तो टेस्ट सीरीज़ से उस कंपल्शन की वजह से हमारा एक पूरा रूटीन में आ जाती है वो चीज़ें, और एक चीज़ कोई बात को समझना और उसे लिख कर के एक्सप्रेस करना, दोनों में चीज़ें डिफरेंट होती हैं।
तो
आप टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करते हैं तो इससे होता है कि रियल टाइम एक्सपीरियंस हो जाता है कि आप वहाँ पर जैसा फेस करने वाले हैं वो टेस्ट सीरीज़ के ज़रिए आप ऑलरेडी एक्सपीरियंस कर लिए रहते हैं। घर में लिखते हैं वो अच्छी बात है, लेकिन टेस्ट सीरीज़ में ऐसा होता है कि आप उतने समय में उतने स्पेस पे अचानक आए अलग-अलग तरह के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं, वो इंसाइट डेवलप होता है, जैसे कि मेधा ने कहा। ठीक, तो जो टेस्ट सीरीज़ होती हैं या ख़ुद से आप जब आंसर्स लिखते हैं मेंस की प्रैक्टिस करते थे, तो उस मेंस के आंसर में आप क्या-क्या की पॉइंट्स को ध्यान में रखते थे, किन चीज़ों पर फोकस करके आप अपना आंसर लिखते थे? कन्वेंशनली हम स्कूल कॉलेज में भी आंसर्स लिखते हैं, तो मेंस जो आप सिविल सर्विस के लिए लिखते हैं उसमें और कन्वेंशनल हमारे आंसर राइटिंग जो होती है थ्योरी की, उसमें क्या डिफरेंस लगता है, इस पे क्या फोकस करना है?
हम्म हम्म हम्म। मैम क्योंकि ये राज्य सेवा परीक्षा है और इसमें आपके आंसर्स काफ़ी सटीक होने चाहिए, आप बहुत ज़्यादा आउट ऑफ द कंटेक्स्ट चीज़ें नहीं लिख सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो पूछा है आपको आंसर पे वही फोकस करना है, क्योंकि जो चेकर होता है उसे पता होता है कि राइट आंसर इसका क्या है।
हम्म। हम्म।
और वो काफ़ी इंटेलिजेंट वे में उसको चेक करते हैं और चाहते हैं कि आप उसका सटीक आंसर लिखें just like a civil servant.
बिल्कुल।
तो वो इम्पोर्टेंट है कि आप आंसर राइटिंग कैसे कर रहे हैं। अभी जो मैंने मतलब पैटर्न देखा है, मैंने तीनों बार का मेंस लिखा है, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी का, तो उसमें ये है कि आपका कुछ आपसे कुछ क्रिएटिव मांगा जा रहा है आंसर्स में, क्योंकि कन्वेंशनली कन्वेंशनली तो हम आंसर्स ऐसे भी लिख सकते हैं, पैराग्राफ वाइज एक पूरा एसे जैसा हम लिख सकते हैं जो हम स्कूल्स कॉलेजेस में लिखते थे, but this is not the way.
हम्म। हम्म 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 हम्म
आपको बुलेट पॉइंट्स में की पॉइंट्स, आपको वैसे पॉइंट वाइज आंसर करना है, जहाँ पे फ्लो चार्ट्स की ज़रूरत है, जहाँ डायग्राम्स की ज़रूरत है, आप वहाँ पे यूज़ करिए।
हम्म हम्म
कुछ करंट डेटा है आप वो डालिए।
हम्म हम्म
वो आपसे ये एक्सपेक्ट करना चाह रहे हैं कि आप एक कन्वेंशनल राइटिंग ना करके कुछ क्रिएटिव राइटिंग करिए।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसमें ये सारी चीज़ें आपको डालना अब अब ज़रूरी हैं। अब आप सिर्फ एक आंसर लिख के नहीं आ सकते, उसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, तब आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे उसके लिए।
हम्म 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 बिल्कुल। ये नहीं, ये कन्वेंशनल चीज़ें हैं क्योंकि मेंस हर स्टूडेंट लिख रहा है, प्रीलिम्स अगर पास करके आया तो जाहिर सी बात है उसकी बेसिक नॉलेज अच्छी है, तो अगर वो मेंस लिख रहा है तो उसको प्रेजेंटेशन पर फोकस करना पड़ेगा। प्रेजेंटेशन जितना क्रिएटिव रहेगा, खासतौर पे लॉन्ग आंसर्स में, उतना आपको ज़्यादा मार्क्स मिलने के चांसेस है, क्योंकि एक एग्जामिनर के सामने कई सारे आंसर शीट्स होती हैं और सब लोग वही वही चीज़ें लिख रहे हैं, तो आप जो क्रिएटिविटी अपनी दिखाते हैं वहाँ पर आपको एज मिलता है दूसरे स्टूडेंट से। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। फाइन। मेधा, आप स्पीड वगैरह कैसे मैनेज करते हैं? ख़ास तौर पे मैं रियल टाइम एग्जाम की बात कर रही हूँ।
हम्म।
चार दिन सात पेपर होते हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं, तीन तीन घंटे का सुबह और शाम, फिर चार दिन तक के यही सिलसिला चलता है।
जी।
उस दौरान दो तीन चीज़ें हमको मैनेज करनी पड़ती है, टाइम, एनर्जी, साइकोलॉजी और साथ ही साथ रिवीजन।
हम्म। हम्म।
तो last time revision, time, energy, आप इसको कैसे मैनेज किया आपने दोनों तीनों टाइम?
जी हाँ, नोट्स तो हम सब बना ही लेते हैं मेंस के लिए, सबके अपने अपने नोट्स होते हैं, बट उस टाइम रिवीजन करने के लिए आप पूरे नोट्स रिवाइज नहीं कर सकते।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपको बीच में दो घंटे का गैप मिला है और आपको कुछ कुछ सर्टेन पॉइंट्स देखने हैं, तो आपको आपके पास एक सिनॉप्सिस होना चाहिए।
हम्म हम्म
तो मेरी वही स्ट्रेटेजी रही है कि मैंने हर सब्जेक्ट का सिनॉप्सिस बनाया था।
हम्म हम्म ओके।
जैसे टॉपिक्स का सिर्फ पॉइंट पॉइंट, मुझे उसमें क्या बेसिक पॉइंट्स लिखने हैं वो मैंने पेपर में लिख के रख लिया था।
हम्म
तो चार पाँच पन्ने का मेरा सिनॉप्सिस होता था एक सब्जेक्ट का, ताकि मैं उसको गो थ्रू एक बार थोड़ा देख लूँ।
हम्म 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 हम्म
अब मेंस के पूरे चार दिन की जो जर्नी रहती है वो काफ़ी टायरिंग जर्नी रहती है और उसमें आपको मेंटली और फिजिकली बोथ स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
तो उसके लिए ये है कि अगर आपने पहले से पढ़ाई की हुई है तो आपके लिए वो चार दिन सिर्फ आपको फिजिकली मैनेज करने होंगे, क्योंकि आप पूरे साल भर से पढ़ रहे हो एक सिलेबस को, तो वो लास्ट मोमेंट वाला कोई चीज़ नहीं होता है कि हाँ आप लास्ट मोमेंट पे ऐसा क्या पढ़ लेंगे उस एक रात भर के ड्यूरेशन में कि आप दूसरे दिन एकदम वहाँ लिख कर आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो वो पूरे साल भर आपको अपनी एक कंसिस्टेंट एफर्ट देनी होगी, तभी आप लास्ट में जाके एक अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे।
हम्म
और ये भी है कि प्रॉपर स्लीप भी लेनी पड़ती है उसमें।
हम्म
आप अ, सिर्फ अगर रिवीजन करने ही पूरी रात बैठे रहेंगे तो आपका दूसरे दिन इम्प्रूव इम्प्रूव नहीं हो पाएगा, मतलब इफ़ेक्ट होगा आपका, तो परफॉर्मेंस आपकी इफ़ेक्ट होगी।
जी पेपर करो। इफ़ेक्ट होगा, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो वो चीज़ है कि आप सिनॉप्सिस फॉर्म में सारे सब्जेक्ट्स के थोड़े थोड़े नोट्स बना के रखिए।
हम्म।
सारे टॉपिक्स का बनाने की ज़रूरत नहीं है। जो आपका ऐसा टॉपिक है जो आपको लगता है भूल जाते हैं या फिर थोड़े लेंदी टॉपिक्स हैं, उनका सिर्फ पॉइंट्स आप देख कर रखिए ताकि आप वहाँ पे रिवाइज कर सके दो घंटे के ड्यूरेशन में।
हम्म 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 हम्म।
बाकी तो आपकी पूरी साल भर की एफर्ट रहती है।
तो आपने पूरा ऐसा सिनॉप्सिस नोट्स मेकिंग से भी रिलेटेड बात करना था मुझे कि आपने ऐसे सिनॉप्सिस फॉर्म में आपने पूरा एक फाइनल नोट बनाया था कि आखिरी कुछ वक्त में मैं उससे रिवाइज कर दूँ, क्या सभी सब्जेक्ट्स का बनाया था आपने ऐसा?
हम्म। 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 मैम लगभग सारे सब्जेक्ट्स का तो सारे सब्जेक्ट्स का तो नहीं बनाया था।
हम्म हम्म हम्म।
कुछ सब्जेक्ट्स जो मुझे टफ पड़ते थे मैंने सिर्फ उन्हीं का बताया था।
अच्छा अच्छा।
वही जैसे मैंने बताया सारे टॉपिक्स का नहीं।
हम्म हम्म हम्म
अगर अ, मेरा फर्स्ट हाफ में अगर कोई सब्जेक्ट है तो उसका मैंने सिनॉप्सिस थोड़ा अवॉइड किया कि हाँ ठीक है, फर्स्ट वाले सब्जेक्ट्स को फर्स्ट हाफ वाले सब्जेक्ट्स मेरे पहले से थोड़े अच्छे प्रिपेयर थे, जो सेकंड हाफ वाले थे उसके लिए मैंने जो दो घंटे रिवीजन के लिए मैंने कुछ सिनॉप्सिस नोट्स बनाए थे।
हम्म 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 Okay okay.
तो सारे टॉपिक्स के नहीं, कुछ कुछ जैसे फिलोसॉफी हो गया, पॉलिटी के कुछ कुछ क्वेश्चंस रहते हैं जो हमको देखना रहता है लास्ट में वो, और फिलोसॉफी, सोशोलॉजी, ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स पे थोड़ा फोकस रहा कि मैं थोड़े पॉइंट्स डिलीवर कर पाऊँ उसमें अच्छे, तो वो लास्ट मोमेंट पे मुझे सेकंड हाफ वाले सब्जेक्ट्स के लिए ज़्यादा सही लगा सिनॉप्सिस वाला पार्ट।
हम्म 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 सेकेंड हाफ का, बिल्कुल बिल्कुल। ओके, तो आपने एक चीज़ देखी कि देखिए आप अगर ये सोचेंगे कि लास्ट मोमेंट के लिए हम कोई चीज़ छोड़ कर रख दें तो ऐसा नहीं करना है। आपको एग्ज़ाम स्टार्ट होने से काफ़ी वक्त पहले या कुछ दिन पहले, कम से कम एक दिन पहले आपको सब कुछ पूरा पढ़ लेना है। ऐसा हो सकता है कि आपकी साइकोलॉजिकल कंडीशन उस वक्त या फिज़िकल कंडीशन उस वक्त एक एग्ज़ाम देने के बाद ऐसी ना रहे कि आप इवन दूसरा रिवाइज़ कर सको, बुक खोल के देख सकते हो। हो सकता है सीधा आपको एग्ज़ाम देने के लिए सेकंड क्लास में या सेकंड एग्ज़ाम में जाना पड़े। ऐसा होता है ना, हम टायर हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, इट इज़ वेरी टायरिंग जैसे इन्होंने कहा। तो आप लास्ट मोमेंट के लिए कुछ छोड़ के मत रखें, पर अगर आप मेंटली फ्रेश हैं फर्स्ट एग्ज़ाम के बाद दूसरा एग्ज़ाम देने के लिए तो कुछ ज़रूरी जैसे कि साइंस के फॉर्मूलेज होते हैं, मैथ्स के आपके फॉर्मूलेज होते हैं, साइंस के आपके दूसरी कुछ चीज़ें होती हैं, फिजिक्स से रिलेटेड डेरिवेशंस वगैरह होते हैं, या फिर हम देखते हैं कि हिस्ट्री की डेट्स होती है, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स होते हैं, ऐसी कुछ चीज़ें जो एक नज़र में दिख जाएँ, उन चीज़ों को आप ऐसा है कि अगर वक्त बचा तो मैं देख लूँगा या देख लूँगी वाले पोर्शन में रखेंगे आप, वरना लास्ट मोमेंट रिवीजन के लिए आप कम ही चीज़ रखें, ना रखें तो बेहतर है। अपने आप को फिज़िकली और मेंटली उस टाइम स्टेबल रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तीन घंटे लिखने के बाद हाथ भी दुखता है, दिमाग भी थक जाता है, तो थोड़ा रेस्ट, जैसे कि उन्होंने कहा तीनों दिन आपको रात की नींद पूरी लेनी है, अच्छा खाना पीना है, हैवी नहीं पर अच्छा रिफ्रेशिंग खाना है, ताकि आप चारों पाँचों सातों जो पेपर है वो अच्छे से दे सकें।
ठीक। अच्छा, अब मेरा ना क्योंकि पूरा टेस्ट सीरीज सातों पेपर की होने वाली है, तो छोटा छोटा जो पेपर वन से पेपर सेवन तक की, एक तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि कई स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैडम इतना वाइड सिलेबस है, इतना वाइड सिलेबस है, इतना तो शायद यूपीएससी में भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कई लोगों का कहना है कि पीएससी का मेंस जो है वो यूपीएससी से ज़्यादा टफ होता है कि सिलेबस बहुत वाइड है। सोशियोलॉजी रखा तो अपने आप में पूरा सब्जेक्ट जो पेपर का होता है सिलेक्टिव इलेक्टिव में जो होता है यूपीएससी में वो रख दिया। फिलोसफी में फिलोसफी के इलेक्टिव वाले कुछ स्टूडेंट्स से कहते हैं कि मैम हमने यूपीएससी में जो इलेक्टिव फिलोसफी लिया है पूरा पूरा एक पोर्शन में रख दिया, तो क्या हम सब पढ़ें?
हम्म। हम्म।
ठीक, तो कुछ मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है कौन से सब्जेक्ट स्कोरिंग है, कौन से सब्जेक्ट में स्कोरिंग नहीं, क्योंकि आंसर लिखने के साथ साथ आप अपने तीनों साल के मार्क्स भी जानती हैं, एफर्ट्स के साथ उसका रिजल्ट क्या होता है वो भी जानती हैं, चेकिंग का पैटर्न जानती हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो आप ये स्टूडेंट्स को बताइए पहले तो कि सातों पेपर्स में से कौन कौन से ऐसे पेपर हैं जहाँ पे मार्क्स अच्छे मिलते हैं, कहाँ पे नहीं मिलते, ये पहले जानना चाह रहे हैं।
हम्म। जी मैम। मैम मुझे अभी लगता है जो मैंने तीनों साल का पैटर्न देखा है उसके हिसाब से अ, अब हार्ड वर्क से काम नहीं चलेगा, अब आपको थोड़ा स्मार्ट हार्ड वर्क करना पड़ेगा।
Smart hard work, right.
Smart hard work का जो कॉन्सेप्ट है वो ऐसा है कि अ, आपको कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी है ये पता होना चाहिए, because syllabus is very wide.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आप अगर सब पढ़ने जाएंगे तो आप वैसी चीज़ें छोड़ देंगे जो अ, पूछी ही जानी है। तो सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट है कि आपको थोड़ा प्रीवियस ईयर्स के पैटर्न क्वेश्चन के स्टडी करने पड़ेंगे कि किस डायरेक्शन में क्वेश्चन पूछा जा रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद जो अब आपने जैसे पूछा कुछ स्कोरिंग वो वाला मैं बताना चाहूँगी।
हम्म।
इसमें ये मुझे लगता है मैम कि paper one which is the language, then paper two essay, language essay, paper four science and technology वाला पोर्शन, ये तीनों जो पोर्शंस हैं ये काफ़ी मुझे स्कोरिंग लगते हैं।
हम्म,
ये ऐसे पोर्शंस हैं कि जो आप लिख कर आए हो आपको उसी का ही मार्क्स मिलेगा। ऐसे में कुछ लोगों को थोड़ा दिक्कत होती है कि वो अच्छा डिलीवर करके भी आते हैं लेकिन स्टिल मार्क्स नहीं आ पाते, तो उसमें थोड़ा वर्क करने की ज़रूरत है।
हम्म।
मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा वर्क करना है, बट जिनको मार्क्स मिले हैं उनकी कॉपी से देख के आप ये देख सकते हैं कि आपकी और उनकी कॉपी में क्या डिफरेंस है।
हम्म, हम्म,
Then you can go for essay.
हम्म।
So first paper language is scoring because language में जो पूछा जाता है आपको वही लिखना होता है, उसमें मार्क्स ऐसे कुछ कटने का नहीं होता है। उसमें मुझे कुछ 137 मार्क्स मिले हैं लैंग्वेज में। So being a English medium student also मैंने हिंदी और छत्तीसगढ़ी में अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं और मेरे बहुत सारे और जो कलीग्स हैं उन्होंने भी हिंदी मीडियम के होते हुए भी इंग्लिश में अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं।
हम्म। हम्म,
तो वो इट्स ऑल अबाउट प्रैक्टिस, आप जितना ज़्यादा पढ़ेंगे उतना ज़्यादा है, क्योंकि थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में ऐसा होता है कि मार्क्स कटने की आपकी उम्मीद रहती है।
हम्म। हम्म।
इसमें आपने जो लिखा है आपको वही मार्क्स मिलेंगे।
हम्म।
आ, उसके बाद पेपर फोर जो आता है साइंस वाला पोर्शन, तो साइंस काफ़ी उसमें अच्छे मार्क्स मिले हैं।
हम्म।
चेकिंग पैटर्न में भी मैंने देखा है कि अगर आपने आंसर्स रिलेवेंट लिखे हैं तो आपको मार्क्स मिले हैं। मैथ्स तो जो आप बना के आएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स है। टेक्नोलॉजी में भी मार्क्स अच्छे मिलते हैं।
ओके।
सो साइंस स्कोरिंग वन प्लस तक गया है, उसका जो हाईएस्ट गया है, तो साइंस में आप स्कोर कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
बाकी जो सारे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं, अ, मुझे जैसे पेपर फाइव में ट्वेंटी नाइनटीन में नाइन्टी एट मार्क्स मिले थे, पेपर फाइव इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन, इकोनॉमिक्स एंड ज्योग्राफी, उसमें मुझे ट्वेंटी नाइनटीन में नाइन्टी एट मार्क्स मिले थे, लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी वाले पेपर में मुझे उसमें वन थर्टी सेवन मार्क्स मिले।
हम्म। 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 ओके।
तो मैंने वो नाइन्टी एट से वन थर्टी सेवन तक इम्प्रूव किया है उसे।
हम्म।
सो uh, उसमें मैंने देखा पहले कि मैं मेरे साइड से क्या क्या कमियां रह गई थी। तो इट्स नॉट लाइक कि आप ऐसे थ्योरेटिकल पेपर में स्कोर नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं, बट जो एक पेपर थ्री का जो पोर्शन है हिस्ट्री पॉलिटी वाला, वो थोड़ा सा एवरेज जाता है, बिकॉज उसका थोड़ा वास्ट सिलेबस है और जो चेकर्स हैं वो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड चेकर्स हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो आपने जो आंसर डिलीवर किया है वो भले ही अच्छा होगा, बट वो जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो मैटर ज़्यादा करता है।
हम्म।
तो पेपर थ्री में इसलिए बहुत ज़्यादा स्कोरिंग का आपके पास चांसेस नहीं रहता है। बट जैसे मैंने पेपर फाइव में बताया मेरे स्कोर हुए हैं, paper four, paper five, paper six, सिक्स का मैं ये बोलूँगी, सिक्स का वैसे तो थ्योरेटिकल पोर्शन है पूरा, बट स्टिल जितना सिलेबस में है हमें उतना कवर करना ज़रूरी है, भले ही वास्ट है सिलेबस, जैसे कि यूपीएससी से काफ़ी कोलाइडिंग है, बट हमें काफ़ी उसकी शॉर्ट नोट्स, क्रिस्प नोट्स बनाने हैं, बिकॉज हमारे यहाँ एक स्पेस प्रोवाइडेड होती है, आपको उस, उस स्पेस में लिखना होता है।
six seven का क्या बोलेंगे?
तो आपको कोई भी सिलेबस पढ़ने के बाद उसको कैसे शॉर्ट में वहाँ पे हम डिलीवर कर सकते हैं, कितना अच्छा क्रिस्प कर सकते हैं, वो देखना है। तो पेपर सिक्स में काफ़ी लोगों के स्कोर होते हैं, बट बहुत ज़्यादा लोगों के स्कोर नहीं है। Still you can score an average of one twenty around. उसके बाद भी काफ़ी उसमें भी गया है। अब वो प्रेजेंटेशन पे भी डिपेंड करेगा कि आपने उस टाइम पे, और चेकर पे भी डिपेंड करेगा कि वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे और आपने क्या डिलीवर किया है। तो अगर वर्ड टू वर्ड हम syllabus, stick to the syllabus जाएं तो you can cover philosophy and sociology portion, there is no such issue. और अभी teachers are always available, online courses available हैं, uh, और सारे टीचर्स आपको गाइड कर ही रहे हैं थ्रू कोचिंग मीडियम और थ्रू ऑनलाइन मीडियम। आप फॉलो कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझ सकते हैं। अगर आपने समझ लिया है तो आप लिख सकते हैं। पेपर सेवन थोड़ा सा डायनामिक पोर्शन है, इसमें ऐसा है कि आप पार्ट वन और पार्ट थ्री जो इसका है वो you can easily go through, but part two थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है बिकॉज वो इंटरनेशनल रिलेशंस वाला पोर्शन है।
हाँ।
फर्स्ट वाला भी एक्ट वाला पोर्शन है, एक्ट में भी अगर कुछ ऐसे एक्ट्स पूछ लिया जो आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट चले गया, आपने नहीं पढ़ा है और वो आ गया, क्योंकि सिलेबस ऐसा मेंशन नहीं है कुछ की एक पर्टिकुलर स्टिक नहीं है, तो जितना बेसिक उसमें दिया हुआ है सिलेबस में उसको तो आप पहले कवर करिए, उसके बाद जो आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें आएंगी वो सबके लिए आउट ऑफ द बॉक्स आएंगी। तो जो सिलेबस कन्वेंशनल दिया हुआ है एटलीस्ट आपको सिलेबस का एक पोर्शन भी नहीं छोड़ना है, ताकि आपको बाद में ये नहीं लगना चाहिए कि मैंने सिलेबस से आया था वो मैंने नहीं किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपके एक बेस नोट्स ऑलवेज रेडी रहनी चाहिए which is based on the syllabus. उसके बाद जो उसमें एडिशन होता है आप करंट से अपडेट कर सकते हैं पेपर सेवन में।
लेकिन उसमें भी आप हंड्रेड प्लस स्कोर कर सकते हैं।
कुछ स्टूडेंट्स ये जानना चाहते हैं कि जो current affairs होता है प्रीलिम्स में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, current affairs का मेंस में क्या रोल है, और अगर है तो किन पेपर्स में आपको लगा कि उसका रोल है और आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं current affairs?
हम्म। Ma'am current affairs का ऑलवेज मेंस में रोल होता है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि अब वो कन्वेंशनल चेकिंग नहीं होती है, अब the checker wants more something X factor, आपने अपने आंसर्स में क्या डाला है, तो वो आपका एक्स फैक्टर कन्वेंशनल आंसर्स में कैसे आएगा current affairs से।
हम्म। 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 हम्म।
uh, मान लीजिए आप आप हर एक सिलेबस में वो डाल सकते हैं current affairs वाला पोर्शन।
हम्म।
छत्तीसगढ़ वाले तो सारे पोर्शन में आप डाल सकते हो कि छत्तीसगढ़ में अगर कुछ भी रिलेटेड टू कल्चर हो रहा है या हमारे यहाँ कुछ भी सेलिब्रेशन हो रहा है, आप देखते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
आप छत्तीसगढ़ सीएमओ की पेज फॉलो करिए, आपको पता चलेगा।
हम्म।
गवर्नमेंट साइट्स फॉलो करिए कि क्या क्या योजनाएँ नहीं आ रही हैं, तो आप उसको अपने आंसर में डाल सकते हैं और काफ़ी उसको एक नॉच हायर ले जा सकते हैं आंसर्स को।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि आप सारे सब्जेक्ट्स में current affairs का यूज़ कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आर्टिकल्स हैं कुछ, अगर ऐसा कुछ है, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट आया है, आपने पढ़ा हुआ है।
अच्छा, कुछ स्टूडेंट्स का ये कहना है कि जैसे कि आपने कहा कि लिमिटेड स्पेस रहता है, चार लाइन रहती है, आठ लाइन रहती है, दस लाइन रहती है, जो पूछा है उसमें हमारे पास वक्त के अलावा स्पेस नहीं रहती, तो आप उन स्टूडेंट्स को कैसे सजेस्ट करेंगे कि हम कैसे दोनों चीज़ों को लेकर के चलें कि आपने फैक्ट भी बता दिया, current affairs से कुछ लिंक भी कर दिया, मतलब ये मैं जानना चाहती हूँ कि उतनी स्पेस में तो हम मेन चीज़ बता ही दें उतना ही काफ़ी है, तो करंट को कैसे उसमें हम मर्ज करें?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ, काफ़ी है। हम्म मैम करंट का आप ऐसे कर सकते हैं कि आपको अगर लिमिटेड स्पेस है तो आप कॉपी को दो पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं।
हम्म।
That can be one strategy. Strategy may be different for other other people.
different students, हाँ।
हाँ, so you can divide the copy in two parts और आप एक साइड छोटा सा आप लिख सकते हैं कि currently this is the scenario, या फिर एक लाइन अगर आपकी उसमें चली जाए या एक छोटा सा स्पेस चला जाए तो आप उसको इनकॉर्पोरेट कर सकते हो if you have divided the page.
hmm हम्म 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 हम्म
तो बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप डिवाइड करके दे सकते हैं। आप कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन जो है जो आप थ्योरेटिकल फॉर्म में नहीं देना चाहते, आप वो फ्लो चार्ट में दे दो, तो फ्लो चार्ट में या डायग्राम्स में थोड़ा सा आपका स्पेस जो है बचता है।
हम्म हम्म हम्म। आप flow chart, diagrams, Venn diagrams बनाती थी?
हाँ, यस मैम, जहाँ पे मुझे लगता था मैं बिल्कुल बनाती थी।
बिल्कुल। और उसमें मार्क्स ज़्यादा मिले हैं मतलब दूसरे आंसर से?
हाँ जी मैम, जी मैम।
अच्छा, बिल्कुल।
सो वो थोड़ा सा क्रिएटिव जो अभी हम देख रहे हैं ना दो साल में नाइनटीन ट्वेंटी में कुछ क्रिएटिव देने से बिल्कुल मिल रहा है और करंट का कुछ डालने से वो आपके आंसर को इम्पैक्टफुल बना रहा है।
हम्म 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 हम्म। इम्पैक्टफुल बनाता है।
अब वो ये हो जाता है कि आप फोर मार्क्स में तो उस चीज़ को थोड़ा कम स्पेस रहता है तो ज़्यादा डिलीवर नहीं कर पाते हैं, फोर मार्क्स टू मार्क्स में थोड़ा दिक्कत है, बट आप बड़े आंसर्स में बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, एट में, टेन में या फिर फिफ्टीन में।
हम्म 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 हम्म
आप उसे साइड में छोटा सा डाल सकते हैं, एक बॉक्स बना के डाल सकते हैं, नोट लिख के डाल सकते हैं या आंसर के स्टार्टिंग में ही डाल सकते हैं कि अभी प्रेजेंट सिचुएशन में क्या चल रहा है।
हम्म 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 हम्म
It will hardly take one line. और आप बाकी के लिए ये है कि आप थोड़ा सा स्पेस मैनेज, जैसे आप लिखेंगे टेस्ट सीरीज तो यू विल रियलाइज कि मुझे इसको कैसे स्पेस मैनेज करना है।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
अच्छा, एक लास्ट मेन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछना है मुझे, लैंग्वेज और हैंडराइटिंग कई स्टूडेंट्स का कहना है कि मैम अगर हम हिंदी में, कई लोग तो हिंदी और इंग्लिश में कंफ्यूज रहते हैं, स्कूलिंग इंग्लिश में हुई, हिंदी में हुई है, इंजीनियरिंग कर लिया तो इंग्लिश में आप आंसर्स लिखे, और वाइस वर्सा भी होता है।
कंफ्यूजन
तो उस टाइम एक तो होता है कि हम जानते हैं कि एक पेपर आप जो है पूरे एक लैंग्वेज में लिख सकते हैं, फिर दूसरा पेपर जो है पूरे लैंग्वेज में, पर पार्ट्स में आप डिवाइड नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते हैं।
बट then to उस वजह से कई स्टूडेंट्स का जो लैंग्वेज में पकड़ है, बी इट बी स्पेलिंग और ग्रामर, ये थोड़ी सी कमज़ोर रहती है।
हम्म।
दूसरा हैंडराइटिंग कई लोगों की बहुत अच्छी नहीं रहती, तो उनके मन में एक डाउट रहता है क्या इस तरह की लैंग्वेज की कमज़ोरी में और हैंडराइटिंग जो बहुत अच्छी नहीं है, क्या इससे हमारे मार्क्स इम्पैक्ट होंगे?
हम्म।
मतलब मैं ये जानना चाहती हूँ कि लैंग्वेज हैंडराइटिंग का क्या रोल है आप मेंस आंसर राइटिंग में?
हम्म। ओके मैम, सबसे पहले तो मैं ये लैंग्वेज वाला जो मिथ है ना, ये मैं थोड़ा सा ब्रेक करना चाहूँगी, बिकॉज आप अ, देखते आ रहे हैं कि अ, जो टॉपर्स हैं, लास्ट ईयर जो हमारे ट्वेंटी ट्वेंटी के टॉपर रही हैं वो हिंदी मीडियम से रही हैं।
हम्म। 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 हिंदी मीडियम के।
इस इसमें टॉप टेन में ऑलमोस्ट फोर से फाइव जो हैं स्टूडेंट्स वो हिंदी मीडियम के ही हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और इसके पहले भी, ये अभी का ट्रेंड नहीं है, नाइनटीन में भी, ट्वेंटी में भी, एटीन में भी रहा है कि हिंदी से भी लोग सेलेक्ट हो रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म,
हो सकता है शायद रेशो कम हो, लेकिन हम रेशो पे ना जाएं तो बेहतर है, क्योंकि कभी ऐसा हो जाता है किसी साल की हम्म हाँ एग्जैक्टली.
हम्म, हम्म। अभी अगर हिंदी मीडियम है तो उसके पहले वाले इंग्लिश मीडियम है टॉपर में, राइट?
कभी किसी साल ऐसा हो जाता है कि इंग्लिश मीडियम वाले आ गए, किसी साल हो जाता है कि हिंदी वाले आ गए।
हाँ। हम्म। हम्म।
Depends on students, quality of students की कैसे आ रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो लैंग्वेज आपका कोई बैरियर नहीं होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
अगर आपने कॉन्सेप्ट्स अच्छे से पढ़े हैं, आप उसको डिलीवर अच्छे से कर रहे हो and in a creative way कर रहे हो, तो आपको डेफिनेटली मार्क्स मिलेंगे, वो हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो।
हम्म। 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 ओके।
दूसरा आपने पूछा हैंड राइटिंग से रिलेटेड।
हम्म, हम्म।
हैंड राइटिंग वैसे तो अ, सबकी एक जैसी होती नहीं है, कई लोग काफ़ी अच्छा प्रेजेंट कर पाते हैं, कई लोग की, लेकिन जैसा मैंने देखा है काफ़ी सारे टॉपर्स ने अपने कॉपीज़ वगैरह भी शो की हैं।
हम्म। हम्म।
कोई बहुत ज़्यादा अ, एकदम हाँ हाँ, एकदम डेकोरेटिव हैंड राइटिंग नहीं है
अच्छी हैंडराइटिंग नहीं है ऐसा है। इवन मैंने ऐसा सुना है कि जो बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट लोग होते हैं उनकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी भी नहीं होती है।
उनकी नहीं होती है वो।
हम्म।
अब वो कैलीग्राफ्ड आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है एकदम, अ, इतना लिख लीजिए कि एटलीस्ट चेकर को आप समझ आ जाए आपका आंसर्स।
<laughs> राइट, हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
मतलब अगर आप एकदम ही ख़राब लिख रहे हैं कि चेकर को ही नहीं दिख रहा है, तो वो तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल सही। क्लैरिटी मेंटेन करना ज़रूरी कम से कम।
क्लैरिटी तो मेंटेन करना ज़रूरी है, भले आपकी राइटिंग गंदी हो, लेकिन आप उसको एक इतने लेवल पे तो ले जा सकते हैं कि जिससे चेकर को चेक करने में आसानी हो।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। फाइन, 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 बिल्कुल। आई होप आपको काफ़ी सारी छोटी-छोटी टिप्स मिल रही हैं Medha Mam से, और इन चीज़ों को गार्ड बांध लीजिए, जो चीज़ें इन लोगों ने फॉलो की हैं, इन सभी वजहों से ये आज इस मकाम पर हैं। मैं ये नहीं कहती कि जो स्ट्रेटेजी इन सब ने फॉलो की आपको एग्जैक्टली उस फुट स्टेप पर चलना है। हमेशा मैं ये चीज़ आपसे कहती हूँ कि आप खुद को पहचानिए, पर्सन टू पर्सन स्ट्रेटेजी बदल सकती है, पर हाँ अगर आप जो भी हमारे कैंडिडेट्स यहाँ पे इंटरव्यू के लिए आते हैं, जो भी सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, उनसे अपने आप को रिलेट कर पाते हो कि हाँ हमारा भी बैकग्राउंड, हमारा भी कमियाँ, हमारी भी स्ट्रेंथ इनके जैसे है, और आप इस चीज़ के लिए अनश्योर हो कि फिर हम कैसे स्ट्रेटेजी अपनाएं, तो these people will guide you कि हमने अपने बैकग्राउंड को लेकर कैसे स्ट्रेटेजी अपनाई। तो अगर आपका बैकग्राउंड, आपका रूटीन, आपकी कमियाँ, स्ट्रेंथ वगैरह सब इनके जैसी है, तो आपको एकदम एग्जैक्टली ये कॉपी कर सकते हो आप।
वरना ये जो चीज़ें कहते हैं, जो एक रेंज बताते हैं कि अगर ऐसा है तो आप ये फॉलो करिए, ऐसा है तो ये फॉलो करिए, इन चीज़ों पर आपको ध्यान देना, सबसे पहले खुद को पहचानिए। मेधा, बहुत सारी चीज़ें आपने अच्छी अच्छी बताई। एक लास्ट मैं चाहती हूँ जो मेंस आंसर राइटिंग के स्टूडेंट्स हैं या पीएससी के प्रिपरेशन के स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी तरफ से उनको क्या कहना चाहेंगी, अपना कुछ टिप्स उनको अगर देना चाहेंगी तो दे सकती हैं।
जो भी स्टूडेंट CGPSC की तैयारी कर रहे हैं, पहली बात तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि it is a very very long journey. डेढ़ साल का पूरा ड्यूरेशन रहता है और बिल्कुल ये ज़रूरी नहीं है कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकाल लें। सो आपको वो पेशेंस बना के रखना है, आपके अंदर की ड्राइव जो होती है वो आपको एक ज़िंदा रखनी है और बने रहना है। Consistency, consistency and patience are the keys to qualify any examination. CGPSC आप आपका सपना रहा है और आप इसे लेकर आगे बढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल इस पर निरंतर बने रहिए और जो भी सोर्सेस और गाइडेंस आपको आपके टीचर्स या फिर आपके फ्रेंड्स या फिर रिलेटिव्स, कोई भी जो इस फील्ड से हैं आपको गाइड करते हैं, तो आप उसको फॉलो करने की कोशिश करिए और अपने आप में रोज़ एक नया इम्प्रूवमेंट ला, लाते रहिए। कुछ ना कुछ अपने आप में इम्प्रूव करने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आंसर्स लिखिए, कॉन्सेप्ट्स अपने स्ट्रॉन्ग बिल्ड कीजिए ताकि आपको आगे आंसर्स लिखने में दिक्कत ना हो। आसपास जो भी चीज़ें हो रही हैं उनसे बने रहिए, current affairs में आपके वो काम आएंगी। तो आपकी ये पूरी पूरी जो स्ट्रेटेजी है एक स्मार्ट हार्ड वर्क के साथ आप चलिए, तो आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। तो all the very best to all the aspirants और आप सभी ने जो जो भी अपने लाइफ में सपने देखे हैं वो सारे पूरे हों। और लास्ट में मैं बस एक ही चीज़ से एंड करना चाहूँगी, कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं हो सकता, कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं हो सकता, तबीयत से एक पत्थर तो उछालो यारो।
Yeah, thank you so much. तो सूरज के जैसे चमकना है तो पहले सूरज के जैसे जलना होगा। आई होप आपको इस इंटरव्यू सेशन ने काफ़ी कुछ मोटिवेट किया होगा, काफ़ी कुछ आपके मन के डाउट्स क्लियर होंगे। Thank you so much Medha for giving your valuable time to us.
Thank you ma'am, thank you, thank you ma'am.
Thank you so much.